हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने जा रही हूँ देसी स्टाइल में अंडा आलू मटर की सब्ज़ी। इसको बनाना बहुत ही ईजी है, मैं बहुत ही सिंपल तरीके से और बहुत ही कम मसालों में इसको बना के तैयार करूँगी। तो लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिए। इस तरह से बहुत ही झटपट और बहुत ही आसानी से अंडा आलू मटर की सब्ज़ी बना के तैयार कर हैं, जो खाने में बहुत ही टेस्टी। अगर मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। तो चलो इसको बनाते इसको बनाने के लिए उबला हुआ अंडा लिया है मैंने, उबला हुआ आलू को इस तरह से मैंने कट कर लिया है। मेथी लिए, दो हरी मिर्च, दो प्याज को इस तरह से कट कर लिया, लहसुन और एक इंच अदरक लेना है। फिर चलो मसाला तैयार करते हैं। मसाले के लिए मिक्सर जार लेना है। मैंने आधे प्याज को मिक्सर जार में इस तरह से डाल दिया है। लहसुन की कलियाँ को डाल देना है इसमें और अदरक को इस तरह से कट करके डाल देना है। एक चम्मच जीरा डालना है और इसका पेस्ट बना लीजिए। इस तरह से बहुत ही सिंपल तरीके से आप बना के तैयार कर सकते हैं। अंडा को इस तरह से कट कर लेना है ताकि मसाला अंदर तक चले जाए। इस तरह से मैंने कट करके तैयार कर लिया। फिर तेल गरम कीजिए। मैंने दो दो चम्मच तेल को मैंने इस तरह से गरम करके तैयार कर लिया है। फिर उसमें थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी मिर्ची डाली और अंडा को डाल के फ्राई कर लेना। इस तरह से अलट पलट के इसको फ्राई करके निकालें। हल्दी और मिर्ची डालने से कलर बहुत अच्छा आता है, तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। इस तरह से फ्राई होने के बाद इसको निकाल लेना है। इस एक से दो मिनट में ये फ्राई होके तैयार हो जाता है। इस तरह से मैंने फ्राई करके इसको निकाल लिया है। फिर इसी में हम लोग लोग आलू को भी तलेंगे। इस तरह से आलू को भी दो से तीन मिनट तक कलर चेंज होने तक पका लेना है। इस बचे हुए तेल में एक इंच दालचीनी डाल दीजिए, तेज डाले हैं दो तेज पत्ता, मेथी भाजी को डाल देना। मेथी भाजी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। जो प्याज हम लोग बचा के रखे थे ना, उसको डाल देना है और कलर चेंज होने तक इस तरह से पका लेना है। मेथी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर करना। और जो हम लोग मसाला पेस्ट बना के रखे थे ना, प्याज लहसुन का, उसको डाल देना है और इस तरह से कलर चेंज होने तक इसको भी पका लेना है। थोड़ा सा कलर चेंज होने के बाद मैंने मटर डाले हैं। मटर थोड़ा सा पकेगा करके मैंने अभी एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच मिर्ची और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दीजिए या अपने टेस्ट के से इसमें मसाला डाल सकते हैं। दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से पका लें। इस तरह से बहुत ही बेसिक मसालों से आप बहुत ही टेस्टी अंडा आलू मटर की सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं। एक टमाटर का मैंने पेस्ट बनाया था, उसको भी मैंने डाल दिया है। स्वादानुसार नमक डालें इसमें और इसको भी दो से तीन मिनट तक अच्छा से कलर चेंज होने तक पका लेना ताकि हमारा अंडा आलू मटर की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हो। दो हरी मिर्च को मैंने इस तरह से कट करके डाल दिया है। इस तरह से कलर चेंज होने के बाद जो अंडा हम लोग फ्राई करके रखे थे ना, उन सबको डाल देना है। अंडा को डालना है, आलू को इस तरह से डाल के दो से तीन मिनट तक अच्छे से इसको पका लेना। इस तरह से बहुत ही सिंपल ही तरीके से आप अंडा आलू की सब्ज़ी बना के तैयार कर सकते हैं। एक से दो मिनट अच्छे से भूनने के बाद इसमें एक गिलास पानी डाल देना, अच्छे से इसको मिला देना है। इस तरह से बहुत ही आसानी से आप बना के तैयार कर सकते हैं। आलू की आलू के साथ तो अंडा बहुत खाए होंगे। इस तरह से हरी मटर के साथ बना के खाना बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही झटपट बन के तैयार होती, सभी को बहुत पसंद आएगा। मेरे घर में तो ये सब्ज़ी सभी को बहुत पसंद आया है, तो आप भी ट्राई ज़रूर करना। एक चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाले हैं और इसको इस तरह से पका लीजिए। धनिया पत्ती डालना है और तैयार है अंडा और मटर की सब्ज़ी।
देखो कितना टेस्टी आलू मटर अंडा की सब्ज़ी बन के तैयार हुई है, जो देखने में बहुत ही टेस्टी और खाने में तो बहुत ही यम्मी है। इस तरह से बहुत ही बेसिक मसालों से आप इस तरह से सब्ज़ी बना के ट्राई कर सकते हैं। एक बाउल में निकालिए और तैयार है अंडा आलू मटर की सब्ज़ी। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। ये मटर अंडा आलू की सब्ज़ी अच्छी लगी होगी तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करना। वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.